Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान।
Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। देखिए, पर्दे के पीछे एक बहुत बड़ी भूमिका होती है जिसे ना दिखाया जाता है ना समझाया जाता है। धंधे के चक्कर में पूरी दुनिया बर्बाद की जा रही है, बनाई जा रही है, उजाड़ी जा रही है। वो कहते हैं ना, बना बना के जो दुनिया मिटाई जाती है, ज़रूर कोई कमी है जो पाई जाती है, क्योंकि बनाएंगे नहीं तोड़ेंगे नहीं। जैसे आप देखिएगा, किसी नगर पालिका या किसी सरकारी ठेकेदार से बात कीजिए, वो कहेगा पहले ये रोड तोड़ेंगे तभी तो हम लोग बनाएंगे, कभी पाइप डालने के नाम पे तोड़ेंगे, कभी कुछ और करने के नाम पे तोड़ेंगे, टूट जाएगी, फिर इसको बनाएंगे, नया टेंडर होगा। पूरी दुनिया का यही एक चक्र है और उस चक्र को मीडिया आपको समझाता नहीं है। हम लोग थोड़ी अपनी जितनी भी कोशिशें उसके ज़रिए आपके सामने रखते हैं कि हाँ क्या चल रहा है। बात करना चाहता हूं तालिबान को लेकर। तालिबान पहले सत्ता में आया, किसने उस तालिबान को पैदा किया, बाद में वो तालिबान जब सत्ता में आया फिर किसने उस तालिबान को सत्ता से उखाड़ के फेंका, और अब फिर वही लोग तालिबान से बात कर रहे हैं, अमन मुज़ाकरात कर रहे हैं, शांति की वार्ता कर रहे हैं। भारत भी उसमें शामिल हुआ है। बताते हैं दो जगह पे बातचीत हो चुकी है, क्या बातचीत हुई है और किस स्तर तक ये बातचीत पहुंची है और क्यों ये बातचीत हो रही है और कौन तालिबान को फिर से स्वीकार करने के लिए तैयार हो रहा है, इन सारे पहलुओं पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं मोहम्मद अहमद काज़मी साहब। इनका चैनल है अपना मीडिया स्टार वर्ल्ड और नज़र दुनिया पर इनका रोज़ाना एक प्रोग्राम होता है, इंटरनेशनल अफेयर से जुड़ा हुआ, भारत के परिप्रेक्ष्य में दिखाते हैं, उसको बताते हैं और वो खबरें आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं जो इंटरनेशनल मेन स्ट्रीम मीडिया जैसे बीबीसी, सीएनएन और बहुत सारे लोग आपके सामने नहीं रखते। सर, ये जो मामला है तालिबान, जिसके नाम को लेकर हमारे यहाँ भारतीय मीडिया में भी हमने देखा तालिबानीकरण हो गया है, देखा हमने वो डायलॉग।
जी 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 जी।
उस तालिबान से अमेरिका क्यों बातचीत कर रहा है, पहला सवाल मेरा ये।
देखिए, अमेरिका का अफगानिस्तान में खेल शुरू हुआ उस समय जब अफगानिस्तान में रूस की फौजें थीं और उनको ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान के रास्ते अफगान मुजाहिदीन पैदा किए गए, उन्हें हथियार दिए गए, रूस चला गया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
उसके बाद में इन्होंने, हाँ बिल्कुल, ये यही मुजाहिदीन बाद में तालिबान बन गए और अमेरिका ने उस वक्त ये समझा कि हमारा काम पूरा हो गया, वहां से रूस वापस गया और ये सब हथियार हथियार छोड़ करके चले गए, जिसको अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलरी क्लिंटन ने कांग्रेस में बयान दिया बाकायदा कि कि, कि ये दे वर our children और हमने उनको पैदा किया था और उसमें सऊदी ब्रांड ऑफ इस्लाम जो है उसने हमारी बड़ी हेल्प की और वो आ, मतलब एक हार्डलाइन मुसलमान जो जो जिसे दुनिया आतंकवादी कहती है वो उस वक्त मुजाहिदीन थे जिन्हें अब बाद में वही लोग आतंकवादी कहने लगे।
वो मुजाहिदीन तालिबानी थे, यानी कि वो तालिबानी बन गए। अच्छा ठीक है, हाँ। हाँ, हम्म, बताएं इस बारे में। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो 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 ये एक सर्कल है जिसको जब उन्हें सूट करता है तो वो मुजाहिद होता है, नहीं जब वो मुजाहिद होता है जब सूट करता है हथियार लिए हुए, लेकिन जब उनके खिलाफ खड़ा हो जाता है तो वही आतंकवादी हो जाता है।
आतंकवादी मैं एक छोटी सी हम्म हम्म हम्म। वो चला ले हम्म। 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 मतलब अब वो सत्ता में जब आ गए, पहले इनको यूज किया, रूस को भगा दिया, वो सत्ता में आ गए, तो उस वक्त क्या मुझे लगता है अमेरिका ये नहीं जानता था कि ये पठान है, ये तुम्हारे यूज करने से खड़े होंगे और तुम यूज करोगे चले जाओगे, ऐसे नहीं है, ये तो उल्टे तुम्हारे खिलाफ भी खड़े हो जाएंगे।
जी जी हाँ हाँ। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
ये ये शायद अमेरिका नहीं जान पा रहा था।
आ, वो वो नहीं जान पा रहा था।
हम्म।
असल में अमेरिका के साथ प्रॉब्लम यह है कि उनके एक्सपर्ट वाशिंगटन में एक नक्शा लेके बैठते हैं और जहां उंगली रखती समझते हैं कि ये हमारे कब्जे में आ जाएगा और हम उसे ना तो वहां के लोगों को जानते, ना वो बेसिक्स क्या हैं, सोशल फैब्रिक क्या है, ना।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
यही गलती उन्होंने इराक में भी की थी, अफगानिस्तान में भी ये गलती की थी।
हम्म। हम्म।
लोगों को पहचाने बगैर वो अपने हथियार के जोम में समझते हैं दुनिया पे कब्जा कर लेंगे, लेकिन वो हाँ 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 फिर हम इन्हें छोड़ देंगे।
हम्म। मतलब उन्होंने कहा कि हम इन्हें बंदूक दे दें पठानों को, ये उसे मार के भगा दें और फिर हम इनको छोड़ दें इनकी हालत में, लेकिन ये नहीं पता ये पट, पलट के बंदूक इन्हीं को दिखा देगा।
लेकिन मैं खुद उस ज़माने में जब रूस के फौजी अफगानिस्तान में थे, मैं खुद काबुल एक बार गया देखने समझने के लिए, तो वहाँ ये पता चलता था कि जो लोग दिन में पुलिस वाले हैं वही रात में मुजाहिद हो जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो अमेरिकन्स ने वो सब प्लान में देखा ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है।
हम्म।
जो सरकारी पुलिस वाले हैं दिन में वही रात में उनके खिलाफ हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो एक फैब्रिक है और वो अपने देश के लिए उन्होंने लड़ने की कोशिश की है, अपने देश को बचाने की।
बचाने की कोई नहीं नहीं, हम यहाँ तक आ गए थे आपकी जानकारी के जैसे बताया आपने कि वो हुकूमत में आ गए, अमेरिका रूस भाग गया, अमेरिका खुश हो गया, ये लोग वहां हुकूमत में आ गए।
जी हाँ जी
अब यहां से अमेरिका और इनका टकराव शुरू होता है, इससे पहले तो टकराव नहीं था।
मैं आपको बताऊं, उस वक्त जब हुकूमत बनी तो सबसे पहले रिकॉग्नाइज करने वाला सऊदी अरब था तालिबान की सरकार को, और <clears throat> यमन था, तो एक दो देशों ने ही उसको रिकॉग्नाइज किया था।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
लेकिन बहुत जल्दी उसकी मीडिया कवरेज इस तरह की हुई कि साहब ज़बरदस्ती दाढ़ी रखवाते हैं और बहुत सी चीज़ें।
हम्म।
उसके बाद जब ये 9/11 हुआ, अमेरिका में आतंकवादी घटना हुई जिसमें ट्विन टावर गिराए गए, हालांकि उसकी असल कहानी आज तक सामने नहीं आई है।
हम्म। हम्म।
वो एक अलग में एक बहुत बड़ा चैप्टर है।
हम्म। हम्म।
सेमोर हर्ष जैसे बड़े पत्रकार ने उस पर सवालिया निशान लगाया, जो कुछ सरकार बताती रही है, और किसी भी इन्वेस्टिगेशन को सरकार रोकती है, और जो इन्वेस्टिगेशन हुई भी है उसे आज तक पब्लिक नहीं किया गया।
हम्म। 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 वही हमारे यहाँ जज लो मर जाए इन्वेस्टिगेशन मत कराओ, राफेल हो जाए इन्वेस्टिगेशन मत कराओ।
जी तो अब अमेरिका ने इस आतंकवादी घटना के बहाने फौरन फैसला किया कि अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत गिरनी चाहिए, और यहां इसमें हमला करने वालों ने में 19 लोगों में से 15 सऊदी अरब के लोग बताए गए।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा,
हाँ जी हाँ, 15 सऊदी अरब के लोग बताए गए, और अब उस पर कोई चर्चा नहीं होती।
हमला करने वालों में से।
हमला करने वालों में, हमला करने वालों में जो हवाई जहाज लेकर के उड़े थे, जो उस कॉन्स्पिरेसी में थे, वो जो अमेरिका ने बताया सरकारी तौर पर, मैं कहीं और की बात नहीं कर रहा।
हम्म। हम्म।
अब उसमें अब सूरत हाल ये है कि जब तालिबान की हुकूमत चली गई, उसके बाद ये नॉर्दर्न अलायंस की सरकार आ गई, अब भी तालिबान को वो कमज़ोर नहीं कर पाए जो वो कहते थे कि हम ख़त्म करने आए हैं।
हम्म। हम्म।
अब अब तालिबान ने इन्हें एक तरह से मजबूर किया है कि बातचीत करें।
अच्छा।
अच्छा, एक एंगल ये है, दूसरा एंगल ये है, चूंकि मेरा तो समझना यह है कि लकड़ी भी वहीं से आती है, आग भी वहीं से आती है और बुझाने वाले भी वहीं से आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सारा प्लान होता है, जैसे आपने शुरू में बताया कि पहले तोड़ो फिर बनाओ, बिल्कुल उस तरह की कहानी है।
हम्म।
दुनिया में मीडिया के जरिए क्या बताया जाता है वो कहानी बिल्कुल अलग होती है, हकीकत में क्या होता है वो बिल्कुल अलग होता है।
हम्म। अलग होता है।
जनाब।
तो अब ये जो आ रहे हैं, मेज पे आ गया, टेबल पे आके बातचीत कर रहा है उससे, जिसको आप आतंकवादी बता रहे हो, जिसके बारे में कह रहे हो ये आतंकवादी हैं, तालिबानी हैं, क्यों आए और अब वो बातचीत कहाँ तक पहुंची है और कितने मरहलों में बातचीत हो चुकी है?
मैं आपको बताऊं, अमेरिका के कहने पर कतर में, दोहा में तालिबान का एक ऑफिस कायम हुआ अब से आठ दस साल पहले, लेकिन उसके बाद उनको इंटरनेशनल रिकग्निशन नहीं मिला और वो ऑफिस बंद रखा।
ठीक है। ठीक है। हम्म।
लेकिन तालिबान के कुछ बड़े लोग वहां पर थे, जो बाद में सऊदी अरब ने एक इल्ज़ाम लगाया था कतर पर जब ताल्लुकात ख़त्म किए थे कि साहब आतंकवादियों को सपोर्ट बंद करो, उनमें से एक एंगल हमास का था कि वो हमास को सपोर्ट करते हैं और एक ये था तालिबान को सपोर्ट करते हैं, वहाँ बाकायदा ऑफिस था।
हम्म। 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 ठीक है।
और कतर ने बाकायदा ये कहा था कि हमने तो वो कुछ किया जो कुछ अमेरिका ने हमसे कहा था।
हम्म।
मतलब ये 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 बात समझने की है कि अमेरिका किससे क्या कह के काम कराता है।
हाँ, बाद में फिर सऊदी से उनको कहलवा रहा है इनके आतंकवादी है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये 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 भी कहलवा रहा है।
<laughs> हाँ। हम्म।
अब उसके बाद अब अमेरिका ने दबाव डाल करके तालिबान से बातचीत शुरू कराई है और अब दोनों में कंपटीशन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमेरिका अपने यहाँ बातचीत शुरू कराना चाहता है, रूस अपने यहाँ कराना चाहता है।
अच्छा।
अब पहली मीटिंग जो हुई मॉस्को में हुई, मॉस्को में हुई और और उसके बाद में जो हाँ बहुत से हमारे भारत के भी ऑब्जर्वर के तौर पर गए थे, पाकिस्तान गया था, ईरान भी था, कई देश थे।
अच्छा, पहली मीटिंग मॉस्को में हुई। हम्म। उसमें बहुत सारे देश शामिल हुए। हम्म।
और अबू धाबी में एक बार मुलाकात हुई जहां पर उन्होंने एक तरह से एक एम्बेसी खोली हुई है, रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस खोला हुआ है।
हम्म। ठीक है।
और दूसरा मॉस्को में हुआ। अभी वॉशिंगटन सेशन नहीं हुआ है।
वॉशिंगटन सेशन नहीं हुआ है, लेकिन अभी बातचीत कहाँ तक बढ़ी है और किन शर्तों पे क्या तैयारी कर रहा है अमेरिका, क्या सोच रहा है, क्या निकालेगा बातचीत से?
हाँ अभी अभी तो जो इनके स्पेशल एनवॉय हैं यूनाइटेड नेशन के, वो इन सारी राजधानियों में दो बार चक्कर लगा चुके हैं, जिसमें दोहा जाते हैं, वो इस्लामाबाद जाते हैं, काबुल जाते हैं, मॉस्को भी जाते हैं और वाशिंगटन जाके बताते हैं साहब ये हो रहा है, हम यहाँ तक कामयाब हुए हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है, बातचीत है, यहाँ तक बात ठीक है, लेकिन कैसे फैसला होगा
नहीं नहीं, किस किस तरीके, क्या वो वहां पे हुकूमत में उनको हिस्सेदारी दिला देंगे, किस तरीके से कहेंगे वो, उन पे से तमाम पाबंदियां हटा देंगे, कैसे कहेंगे?
वो देखिए, ड्रामा ये होगा जो मैं समझाऊं।
हाँ, और क्यों हुआ वो थोड़ा बताइए कि अमेरिका को ये स्थिति क्यों पैदा हुई बारह पंद्रह साल लड़ने के बाद?
देखिए ड्रामा ये होगा जो मुझे समझ में आ रहा है कि कुछ तालिबान के कुछ लोग, उनको कहा जाएगा they are गुड बॉयज, ये अच्छे आतंकवादी हैं, वो दूसरे बुरे आतंकवादी हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। हाँ। अच्छा।
यानी आतंकवादियों में भी वो श्रेणी बनाते हैं।
बना देंगे हाँ।
अब उन इनसे ये बयान दिलवा देंगे कि साहब हम हथियार छोड़ रहे हैं और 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 हम सरकार के साथ हैं, लेकिन वो जो पीछे से काम चल रहा है ना वो फिर भी चलता रहेगा, हथियार बिकता रहेगा, हथियार बिकता रहेगा, सरकारों को परेशान करता रहेगा, लोग बेगुनाह मारे जाते रहेंगे।
हाँ और हम हाँ। वो चले। हम्म बहुत बड़ी बात बता रहे हैं हाँ। हम्म। हम्म। लेकिन निचोड़ पे अगर हम आए कि पंद्रह सोलह साल से वहां पे जो कर रखा था वहां भी नाकामी हुआ अमेरिका।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 नाका नाकाम हुआ और वो रेगुलर अपना इंटरवेंशन वहां चाहता है, वो पीस नहीं चाहता, वो शांति नहीं चाहता।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब दिखावा है जो दुनिया के सामने करते हैं।
हम्म।
ये हथियार छोटा भी
मतलब अब वो चेहरा हटा के एक चेहरा नया फिर से खड़ा करना है, लेकिन उसको अब मकबूलियत बगैर बंदूक के दिलानी है।
बस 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 बिल्कुल, हाँ, बगैर बंदूक के दिलाने की कोशिश करेंगे ताकि इन्हें लगे कि हमने पीस टॉक्स कामयाब करा दी, लेकिन उन्हीं का दूसरा धड़ा काम अपना पूरा उसी तरह से जारी रखेगा।
हम्म। पीस टॉक्स काम किया। हम्म। नज़र बनाए रखेंगे हम लोग, देखेंगे और क्या उसमें निकल के आता है। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।